हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू माई चैनल फ्रेंड्स मिसिस कोली की तुरफ से प्यार भ्राण नमस्कार सत्ष्रियाकाल अदाब दोस्तों एक बनाने वाले हैं बहुत ज्यादा टेस्टी बैंगन का भरता जियां इस तरह से आपने कभी नहीं बनाया होगा तो ट्राई जरूर क अब पहले से रोस्ट करके भून कर रक चुकी हूं तो जचुकी हूं तो लगाते हैं तड़के के लिए मैंने पैन रख दिया और डाल दिया तीन चमज ओईल दो चुटकी मैंने इसमें हिंग कर दी और एक चमज डाल दिया जीरा अब इन डोनों को अच्छी तरह से हम फ्र आप लंबाई में भी कट करके इस्तमाल कर सकते हैं, या बरीग बरीग भी काट सकते हैं, तो इसे अच्छी तरह से हमें भूनना है, जब तक इसका कच्चा फ्लेवर प्याज का खतम न हो जाए, ज्यादा इसका कलर चेंज नहीं करेंगे, तो थोड़ा सा भून लेते हैं, एक तो कहने ही क्या, तो इसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं, और अब मैं साथ में ही डाल दूँगी इसमें, एक चमच के करीब जिंजर गालिक पेस्ट, आप कट करके भी इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं पेस्ट का इस्तमाल कर रही हूँ, अब इसे भी हम भूनेंगे, कम से कम जब तक जिंजर गालिक का भी कच्छा फ्लेवर बिल्लकुल खतम ना हो जाए, और ये तीनों चीज़ें हमारी अच्छी तरह से भून जाएं, तो फ्लेम इसकी हाई है बिल्कुल, तो हाई फ्लेम पर ही मैं इसे भून रही हूँ, तो ये देखिए, आप देख रहे हैं हलका सा कलर चेंज हो गया है प्याज का और जिंजर गालिक भी अच्छी तरह से भून चुका है, अब डालेंगे हम इसमें कुछ मसाले जिसमें मैं ले रही हूँ, आदा चमच लाल मिर्च का पाउडर यानि की रेट चिली पाउडर, दो चुटकी मैंने लिया है, टर्मरिक पाउडर यानि की हल्दी पाउडर, आदा चमच ले रही हूँ, कौरियंडर पाउडर यानि की धनिया पाउडर, मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से, ताकि यह थोड़े से रोस्ट हो जाए, हमारे जो ड्राइव मसाले है यह भी अच्छी तरह से पक जाए, बस अब हम इ बीण साइज के ही टमाटर थे, जिसे मैरे ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है, बिल्कुल लाल कलर के टमाटर थे, और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे हमें झीच आज़ बुनना है रेंश की टमाटरों cry future बहुँना हो मिक्स करेंगे, एक बार फिर अच्छी बिढ़ेंगे ताकि मसाला नीचे लग ना जाए तो लीजे फ्रेंट्स पांच से छे मिनट हो चुके हैं और मसाला भी बहुत अच्छी तरह से हमारा भुन चुका है तो अब पारी है इसमें भुने हुए बैंगन एड करने की जिसे मैं पहले से ही मैश कर चुकी हूँ तो डा और उसे पानी में डाल दिया गरम गरम बैंगन को और उसके बाद उसे चील कर उसे अच्छी तरह से चेक करके और मैश कर लिया हाथों से तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे सारे मसाले में ताकि सारा मसाला बैंगन के उपर अच्छी तरह से लग जाए और फ्रेंट्स चार से पांच मिनिट लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए यसे हमें भुनना है बीच बीच में कवर भी करेंगे तो पांच से छे मिनिट हो चुके हैं बहुत अच्छी तरह से हमारा ये बैंगल का भरता बन चुका है डालते हैं इसके ओपर गरम मसाला साथ में ही डाल देते हैं हरा धनिया कटा हुआ और करते हैं इसे अच्छी तरह से mix तो बहुत ही जबरदस खुश्बू भी आ रही है फ्रेंड्स बेंगन का भरता हमारा बिल्कुल त्यार है आप इसे तंदूर की रोटी के साथ खाएं नान के साथ खाएं प्रांठे के साथ खाएं पूरी के साथ खाएं यह से खाएं चपाती के साथ इवन चावल के साथ भी यह बहुत टेस्टी लगता है कलर बहुत ही जबरदस्त आया फ्रेंड्स मैं आपको नजदीक से पी दिखाउंगे अगर वीडियो पसंद आये है तो प्लिज इसे लाइक, शेर, और कमेन्ट जरूर कीजिये और मेरे चैनल को भी तक संब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिये यह देखिए, कलर देखिए इसका कितना लाजव कलर आया बहुत अच्छी तरह से हमने भून भून कर इसे त्यार किया है मसाला अच्छी तरह से पका हुआ होना बहुत जरूरी होता है उसके बाद हमें बैंगन को भी अच्छी तरह से पकाना है मसाले के साथ तो भरता हमारा बहुत टेस्टी बनता है बैंगन का तो लीजिए त्यार है आपके लिए जबरदस्त मसालेदार बैंगन का भरता इंजॉय कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अगर पसंद आए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलती हो एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बैबाए